हलो इंवेस्टर्स स्वागत है आपका हमारे चानल इंवेस्मेंट की बजार पर फ्रेंड्स भेल के शियर में बड़ा मोमेंटम नहीं आ रहा है स्टॉक तीन सो रुपे के नीचे फर्स चुका है स्टॉक में अगर आप कह सकते है काफी आप कह सकते हैं एक महीने से कुछ मोमेंटम नहीं आया तो कोई गलत बात नहीं होगी तीन सो रुपे का आपकड़ा का सब वेट कर रहें क्योंकि पहले भी आप कह सकते हैं तीन सो रुपे के उपर शेयर गया लेकिन फिर वाहां से वापेस नीचे आ गया तो में जो यहां पर आकड़ा निकल कर आ रहा है वो 320 का निकल कर आ रहा है 320 के उपर अगर शेयर टिकेगा तो तेजी यहां पर अफकॉस बन सकती है बाके 20th of August यानि कल के लेवल्स पर इस वीडियो में आप डिस्कुरिशन करने वाले यह वीडियो से एजुकेशनल पर्प आप कह सकते है गिरावट आई 290 रुपय के असपास फिर वापेस तेजी आई 303 304 गया फिर वापेस गिरावट एंड फिर आप कह सकते है अभी स्टॉक के जोन पर ट्रेड कर रहा है तो अभी स्टॉक के लिए पॉजिटिव है लेकिन लास्ट एक महिने से स्टॉक का जो है वो वेरी बियरिश साइट पर आ चुका है तो यह थोड़ा सा दोस्तो नेगेटिव साइट पर अभी शियर ट्रेड कर रहा है बाकि यहां पर आपन बात करें खबरों की तो तीन आप कह सकते है तीन अफ़तों पहले 10,000 करोड़ का कंपनी को और उससे पहले आप कह सकते ह अधर कंपनी को आप कह सकते है बहल को बहुत अच्छा आप कह सकते अन्टीपीसी के साथ बड़ा मेगा पक्त बहल को मिलता हुआ देखनी को मिला लेकिन फिर भी स्टॉक ने इतना मुमेंटम नहीं इसके पीछे के दो कारण है सबसे पहला कारण है कि स्टॉक के अंदर जो कह सकते है। बूकरण ने यह भी कह है कि कि अप writes जुत्प कस्ट पर भी देखने को मिल रही है और 35% pada 35% यह पर काफसार बूकरण ने दिए है तो आप कि अमिली-जुली-छब बहेल शेयर को यहाँ पर मिल रही है वाकि यहाँ पर overall आज के बाजार की बात करेंगे तो 31.6 पर निफ्टी और 104.6 पर यहाँ पर निफ्टी रहता होगा देखने को मिला 9.81 मिलियन की वॉल्यूम यहाँ पर आती भी देखने को मिली तो यह छोटा सा नेगेटिव सिंगनल है बाकि यहाँ पर 335 का शेर का 50 वीक हाई है और 390 रुपे का शेर का ओल्टाम हाई है तो definitely major जो आप के सकते इंवेस्टर्स है वो 390 रुपे का वेट करें जोगी चोटी मोटी ग्रावटे इंवेस्टर्स को कभी भी रोकती नहीं है बाकि यहाँ पर डिलिवरी परसेंटेज 25 परसेंट से प्लस का आ रहा है लेकिन जो वॉल्यूम है वो दोस्तों आप कह सकते बिलकुल गिरी गई है आप कह सकते 10 मिलियन, 9 मिलियन, 8 मिलियन की वॉल्यूम आरी है तो यह थोटा से नेगेटिव बात है कि वॉल्यूम आप घटरी है बाकि यहाँ पर ओवरॉल इंपोर्टेंट रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो ऐसा ऐलियर सेड इंटाडे बेसिस पर अगर आप कह सकते थोड़ा 10-15 पॉइंट का मॉवेंट मिल जाए लेकिन ओवरॉल जो तेजी बनेगी वो 320 के बाद ही बनेगी 320 के अगर शेयर नहीं जाएगा तब तक ऐसी यह शेयर कारोबार करता रहेगा कभी आप कह सकते चोटा मॉमेंटम आगा 3-4 प्रसंट का फिर अगले दिन गिर किया जब तक 320 रुपर शेयर की प्रोविशनल कुजिंग अगर आप कह सकते बुलिश मोमेंटम नहीं बनेगा काफी प्रॉफिट बुकिंग अपने को देखने को मिलिया अगर इंट्रादे इंवेस्टर के आपर बात करें तो इंट्रादे इंट्रेडे ट्रीडर्टर के आपर बात करें तो बेसिकली यहां पर में यही ही का हूंगा कि 2 97 रुपीस का जो लेवल है उस लेवल के अगर तो आप इंट्राडे में बाय करके चले बाकि ओवरॉल इंट्राडे में मुझलता है कि 302-303 तक की जगा कल के दिन बनती हुए देखने को मिल सकती है तो यहाँ पर तेजी बन सकती है वागे ओवरॉल मार्केट अगर यहां से मिट्काप इंडेक्स होड़ा और एक दो परसेंट का मोमेंटम देता है तो आइम शॉर कि यह जो लेवल है वो भी अपने को आता हुआ देखने को मिल सकता है और आपके और आप कॉमेंट करके बता स देखने को इस विडियो